हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं उपेन और बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल Study Cab में। तो फ्रेंड्स, आज एक बहुत ही बेहतरीन अपडेट्स मैं लेकर आया हूँ, वो है अपडेट वैकेंसी के रिगार्डिंग। वो वैकेंसी है जीविका से। तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं एडवर्टाइजमेंट पेज पे कि क्या क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, क्या इसके लिए एज है, क्या फ़ी का प्रावधान किया गया है और इस फॉर्म को कब से कब तक अप्लाई किया जा सकता है। फ्रेंड्स चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं एडवर्टाइजमेंट पेज पे, वहाँ देखेंगे क्या क्या चीज़ का प्रावधान किया गया है। तो फ्रेंड्स ये है वैकेंसी का विज्ञापन पेज, ये जीविका का वैकेंसी है और ये जीविका का वैकेंसी उत्तर प्रदेश में निकला हुआ। आप यहाँ देख सकते हैं उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन, ग्राम्य विकास विभाग उत्तर प्रदेश। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि विज्ञापन संख्या four nine one five oblique उन्नीस सौ सत्तर अब्लिक एच आर दो हज़ार इक्कीस बाईस लखनऊ। हम देख सकते हैं सात जनवरी 2022 को यहाँ विज्ञापन का जो तिथि दिया गया है, पदों का आवश्यकता दिया गया है। नीचे में दिया गया उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन राज्य, जनपद एवं विकास खंड स्तर के सेवा प्रदाता आवेदित निम्नलिखित पदों हेतु आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। आप देख सकते हैं क्रम संख्या, पदों का विवरण और पदों की संख्या दिया हुआ है। क्रम संख्या एक में राज्य स्तर पर चौदह वैकेंसी है, दूसरा जनपद स्तर यानी डिस्ट्रिक्ट स्तर पर दो सौ नब्बे वैकेंसी है, तीसरा है विकास खंड स्तर यानी ब्लॉक स्तर पर आपको चौदह सौ बत्तीस वैकेंसी का प्रावधान किया गया है, यानी टोटल कुल मिलाकर सत्रह सौ छत्तीस वैकेंसी यहाँ निकला हुआ है। उक्त सभी पदों से संबंधित पात्रता विवरण जैसे पदों की थीम, आरक्षण की स्थिति, आयु सीमा, शैक्षणिक योग्यता, कार्य अनुभव, चयन प्रक्रिया, ऑनलाइन आवेदन करने हेतु दिशा निर्देश तथा अन्य सभी जानकारी दिनांक पच्चीस एक दो हज़ार बाईस से पच्चीस दो दो हज़ार बाईस तक website W W W dot S A M S dot co dot in पर उपलब्ध होगा। आवेदक वेबसाइट पर उपलब्ध निर्देशानुसार आवेदन करेंगे। पहला है रिक्तियों की संख्या बिना किसी पूर्व सूचना के बढ़ाई एवं घटाई जा सकती है। दूसरा है उत्तर प्रदेश राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के पास किसी भी स्तर पर भर्ती प्रक्रिया को निरस्त व संशोधित करने के समस्त अधिकार सुरक्षित हैं। तीसरा, भर्ती हेतु रिक्तियों के सापेक्ष उत्तर प्रदेश सरकार में निर्धारित आरक्षण प्रणाली सभी श्रेणियों हेतु लागू होगी। चौथा, आवेदन हेतु कोई भी शुल्क देय नहीं हो गया, यानी यहाँ फी जीरो है। पांचवा है, आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को उत्तर प्रदेश सेवा योजना पोर्टल पर पंजीकरण कर आवेदन पत्र में पंजीकरण संख्या अंकित करना अनिवार्य होगा। यहाँ मिशन निदेशक का सिग्नेचर है। तो फ्रेंड्स ये रहा उत्तर प्रदेश के अंतर्गत निकली हुई जीविका का वैकेंसी। तो फ्रेंड्स आप सभी को वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फ्रेंड्स मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक ले बाय बाय।